हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और एक छोटा सा कमेंट्स कर दीजिए। आपका एक कमेंट्स हमारा हौसला बढ़ाता है। फ्रेंड्स, अब हमारे सारे ब्रोकली हार्वेस्ट के लायक हो गए हैं, क्योंकि हम सारे ब्रोकली एक ही बार लगाए थे, इसलिए कहते हैं जब पंद्रह दिनों के अंतराल में जब हम लगाते हैं तो हमारे एक हार्वेस्ट करने लायक होते हैं, तो दूसरे छोटे होते हैं। और फ्रेंड्स, ये देखिए अपने आप ये निकला हुआ है टमाटर, और ये हमारे चौबीस बाई चौबीस का ग्रो बैग है। और इसके देखिए मटर भी कितने हेल्दी इसमें है। इसमें सरसों भी लगे हुए हैं, इसमें बहुत सारे प्लांट लगे हुए हैं। ये हमारे कदीमा है, कोहड़ा, कहीं कहीं से सीताफल भी कहते हैं। और फ्रेंड्स, इसके पत्ते की सब्ज़ी बहुत अच्छी होती है, बहुत टेस्टी बनते हैं। और सीताफल तो आप लोग जानते ही हैं, कोहरा हमारे यहाँ कोहरा कहते हैं इसको। और फ्रेंड्स, ये हमारे दो पॉट्स में आलू लगे हुए थे जो कि सूख गए। तो इसको देखते हैं जो इसमें आलू बैठा है या नहीं। आलू के लिए तो हम नहीं लगाए थे क्योंकि गमले की आलू से बहुत तो एक दिन की, एक से दो दिनों की सब्जी होगी। साग इसके बहुत टेस्टी होते हैं, इसलिए हम साग के लिए लगाए थे। ये छोटे छोटे से आलू हैं। आलू निकालने में किनारे किनारे से मिट्टी निकालना होता है, नहीं तो हमारे आलू अगर बीच में हम खुरपी लगा देंगे तो आलू कट जाएगा। और देखिए एक गमले से हमारे इतने आलू हुए। अब दूसरे वाले में भी देख लेते हैं। सीमेंट वाले गमले को हमको बहुत ही आसानी से इसका मिट्टी निकालना होता है, नहीं तो पुराने होने पर गमले टूट जाने के डर होते हैं। और इसमें अब बड़े आलू हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बड़े बड़े आलू हैं। पिछले बार हमारे बहुत आलू निकले थे क्योंकि हम चौबीस बाई चौबीस के ग्रो बैग में लगाए हुए थे, तो बहुत सारे आलू निकले थे। और यही है हमारी आलू की harvesting. और मूली भी निकाल ले रहे हैं। ये वाले ग्रो बैग हमें खाली करने हैं क्योंकि अब इसमें बहुत सारे मूली harvesting, हार्वेस्ट के लायक ही हो गए हैं सारे मूली। देखिए, नहीं तो बीज वाले हो जाएँगे, बीज निकल रहे हैं अब। और देखिए मूली के साइज़ भी अच्छे हैं। देखिए इसमें बीज बन रहा था तो इसमें मूली नहीं बैठा। जो जिसमें बीज बनने लगता है उसके नीचे ग्रोथ उसकी नहीं होती है, सारे जो उसके न्यूट्रिएंट्स होते हैं सारे बीज ही ले लेते हैं तो उसको नीचे में नहीं बैठता है वो। देखिए यहाँ भी बीज वाले एक बीज के लिए छोड़ दिए हैं तो इसमें भी मूली नीचे पतला सा बैठा हुआ है। इसमें अब बहुत कम बचे हुए हैं। और देखिए इतने सारे मूली की harvesting कर लिए। अब सिंगरी तो हमारे सदाबहार है, सिंगरी तो हमारे एक दो दिन बीच करके तो सिंगरी हार्वेस्ट करने के लायक हो ही जाते हैं। फ्रेंड्स, हमें तब खुशी मिलती है जब हम अपने मेहनत का हार्वेस्ट करते हैं और जब हम अपने किचन में सब्ज़ी बनाते हैं और थाली में परोसते हैं तो हमें बहुत खुशी मिलती है, क्योंकि ये मेरा अपना मेहनत का उगाया हुआ सब्ज़ी है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है। तो फ्रेंड्स, आप भी गार्डनिंग कीजिए और अपने गार्डन से मनपसंद सब्ज़ी लीजिए, जो आपको पसंद है वही लगाइए। और ये हमारे मकोई की harvesting, आज सबसे ज़्यादा मकोई की harvesting हुई है। और यही है फ्रेंड्स आज की मेरी harvesting. Thank you, फिर मिलूँगी अगले वीडियो में और एक कमेंट्स कर।